हेलो दोस्तों, मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel the A one study पर। तो आज की क्या update है? update है कि manipur के अंदर कल अटैक किया गया था कुछ सस्पेक्टेड टेररिस्ट द्वारा manipur के सीएम पर, और उनके जो काफिला जा रहा था वहां पर अटैक किया गया और उस पर जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है क्या एक्शन लेने वाली है, सारी डिटेल एक एक बताएंगे। और क्या ये इशू है, ऐसा manipur वहां पर क्यों जल रहा है, क्यों वहां पर आग लग रही है इतनी ज़्यादा, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देंगे। चलते हैं, सबसे पहले ये हमारा telegram, ये इसका स्कैन कोड, आप इसको स्कैन करके भी हमारे telegram लिंक से जुड़ सकते हो। यदि यहाँ से स्कैन नहीं होता तो आप यूट्यूब के पेज पर जाकर वहाँ पर सभी लिंक दिए होते हैं, इंस्टा का, telegram का, आप हमसे कनेक्ट हो सकते हो। चलते हैं आगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो सभी न्यूज़पेपरों ने इसको कवर किया था कि सीएम का जो काफिला जा रहा था manipur में, वहां पर अटैक कर दिया गया था। और ये जा कहां पर रहा था, ये जहां पर हिंसा हुई थी जिरीबाम में जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पर, वहां पर ये जा रहा था और उसी वे पर, उसी रास्ते पर कुछ टेररिस्टों ने सीएम के काफिले पर अटैक कर दिया। तो यहाँ पर देख सकते हो ट्विटर पर भी पोस्ट किया गया है खुद सीएम बीरेन द्वारा, जो वहाँ पर सिक्योरिटी अटैक किया गया था, जो एक पर्सन वहाँ पर इंजर्ड हुआ था उसको देखने के लिए खुद हॉस्पिटल में पहुंचे हैं। आप यहाँ पर भी देख सकते हो जो अटैक किया गया है सीएम मिनिस्ट्री की सिक्योरिटी कन्वे पर manipur के अंदर, उसमें एक बंदे जो है वो इस समय इंजर्ड है और हॉस्पिटल के अंदर है। और ये जो manipur में हिंसा हो रही है ये पूरी तरह से रुकने का नाम नहीं ले रही। आप देख सकते हो पीछे एक साल में जाओ तो लगातार ऐसी न्यूज़ें आ रही हैं निकल निकल के सामने। आप यहाँ पर देख सकते हो जो सस्पेक्टेड टेररिस्ट है manipur के अंदर, उनको तलाशा जा रहा है इस समय कौन थे कौन नहीं थे, उनको ढूंढा जा रहा है। अब इस पर क्या एक्शन होने वाला है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा डिसीजन लिया जाएगा। आप यहां पर देख सकते हो जो हिंसाग्रस्त क्षेत्र थे जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट में, वहां पर सीएम जा रहे थे और जब सीएम जाते हैं रास्ते में ही कुछ टेररिस्ट द्वारा घात किया जाता है इनके ऊपर। हालांकि सब कुछ सेफ है, फिलहाल एक पर्सन जो इंजर्ड है वो हॉस्पिटल के अंदर है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये पीछे की रिपोर्ट है, यदि तीन मई को हम देखें तो तीन मई दो हज़ार चौबीस को लगभग दो सौ इक्कीस लोग पूरी तरह से मार दिए गए थे। वहाँ पर वहाँ पर हिंसा हुई थी, वहाँ पर मार दिए जाते हैं। साठ हज़ार लोग वहाँ पर डिस्प्लेस मूव किए जाते हैं, यानी वहाँ पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, उस स्थान को छोड़कर चले जाते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो एक हज़ार लोग क्या होता है, घायल हो जाते हैं, जिसमें बत्तीस मिसिंग हो जाते हैं और लगभग सैंतालीस सौ के आसपास घरों को पूरी तरह से जला दिया जाता है। आज वहाँ पर जला दिया जाता है पूरी तरह से। और ये अभी की ही न्यूज़ है, दो हज़ार चौबीस की तीन मई की ही न्यूज़ है, जिस समय यहाँ पर चुनाव चल रहे थे उस समय की बात है। आप यहाँ पर देख सकते हो किस तरह से घरों पर जो आग लगी है उसको बुझाया जा रहा है। तो अब आगे चलें तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये india है और ये india के साथ जो लगा हुआ क्षेत्र है ये है म्यांमार। ये वाला जो एरिया है ये नॉर्थ ईस्ट एरिया है india का, और ये हिस्सा जो है manipur जो इस समय पूरी तरह से जल रहा है। अब manipur को यदि जूम करें तो ये किस में आता है, ये नॉर्थ ईस्ट एरिया में आता है, ये वाला हिस्सा manipur है और इसका ये वाला जो हिस्सा है ये म्यांमार से पूरी तरह से टच है। अब ये म्यांमार से टच होने के कारण आप यहाँ पर देख सकते हो जो कुकी व्यक्ति है या जो कुकी समुदाय है वो इस पूरे एरिया को ये जो आप देख रहे हो ब्राउन कलर का, इस पूरे एरिया को वो अपना होमलैंड मानता है। अब वो अपना होमलैंड मानता है तो वो नहीं चाहता कोई और समुदाय यहाँ पर आके रहे। हालांकि खुद देख सकते हैं कि यहाँ पर जो म्यांमार है, म्यांमार से बहुत सारे जो ईसाई समुदाय के हैं, मुस्लिम समुदाय के हैं, वो खुद भारत के अंदर इस वे से एंटर हुए हैं। अब यहाँ पर देख सकते हो, ये जो एरिया देख रहे हो आप, ये जो हल्का सा ब्राउन कलर का है, आप यहाँ पर देख सकते हो ये कौन है, मेतई। क्योंकि ये जो आंदोलन हो रहा है, ये जो हिंसा हो रही है, ये किसके बीच में हो रही है, ये मेतई के बीच में, नागा के बीच में और कुकी के बीच में, इन तीनों के बीच में हो रही है, जिसमें मेतई एक साइड है और कुकी ना, नागा क्या हो गए, एक साइड हो गए। अब यहाँ पर देख सकते हो ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया मेतई का है, यानी मेतई समुदाय यहाँ पर रहता है, चाहे इम्फाल ईस्ट हो, इम्फाल वेस्ट हो या बिशनपुर हो, तो यहाँ पर कौन रहता है, ये मेतई रहता है। जबकि ये जो कुकी है और नागा है, इनके एरिया देख सकते हो यहाँ पर ये कुकी और नागा के, ये किसके हो गए, ये हो गए कुकी के एरिया, और ये वाला हिस्सा किसका हो गया, नागा का हो गया। नागा में और कुकी में कौन लोग आते हैं, ईसाई लोग आते हैं। जबकि मेतई में कौन आते हैं, मेतई में हिंदू मोस्टली हैं, थोड़े मुस्लिम भी हैं। यदि मुस्लिम देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हो मेतई के अंदर यदि मुस्लिम की संख्या देखें तो ये वाला हिस्सा मैंने पीछे बताया था आप लोगों को, ये मेतई समुदाय का है, जिसमें ईस्ट इम्फाल के अंदर लगभग पाँच परसेंट मुस्लिम है, वेस्ट इम्फाल के अंदर लगभग सत्रह परसेंट मुस्लिम है। आप यहाँ पर देखते हो बिशनपुरा में लगभग आठ परसेंट मुस्लिम है, जबकि यहाँ पर ताउसबल में देखा जाए थोड़ी बहुत तो मुस्लिमों की संख्या यहाँ पर ज़्यादा है। और यहाँ पर जो प्रभावित क्षेत्र है, यहाँ पर मुस्लिम क्षेत्र प्रभावित नहीं, यहाँ पे हिंदू क्षेत्र प्रभावित है, जो मेतई मोस्टली माना जाता है। और ये हिस्सा जो है म्यांमार से लगा हुआ है और म्यांमार से काफ़ी ज़्यादा manipur के अंदर एंट्री की जा रही है, कुछ मुस्लिम क्षेत्रों से आ रही है और कुछ ईसाई लोग वहाँ पर आ रहे हैं, कुछ मुस्लिम लोग वहाँ पर आ रहे हैं manipur के अंदर। और जिसके कारण क्या हो गया, वहाँ की जो डेमोग्राफी है पूरी तरह से धीरे धीरे चेंज हो रही है। और वहाँ पर डेमोग्राफी चेंज हो रही है तो जाहिर सी बात है हिंसा तो होगी होगी वहाँ पर। आप यहाँ पर देख सकते हो ये india है और ये वाला हिस्सा है, ये बाउंड्री है भारत और म्यांमार के बीच में। अब ये जो बाउंड्री है, इसी बाउंड्री को पार करके यहाँ पे manipur पड़ता है, यहाँ पर एंट्री हो रही है। अब यहाँ पर देख सकते हो यदि हिंसा का मुख्य कारण देखें तो मुख्य कारण क्या है, हाई कोर्ट, यो manipur का जो हाई कोर्ट है उसने का क्या काम किया था, जो मेतई समुदाय है उस मेतई समुदाय के लोगों को वहाँ के एससी कैटेगरी में डाल दिया गया था। जब वहाँ पर एससी कैटेगरी में डाला जाता है तो इससे क्या होता है, नागा और कुकी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं, बोलते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो फ़ायदा उनको मिल रहा था अब वो किसको मिलने लगेगा, मेतई को मिलने लगेगा। अब इसी कारण से क्या होता है, वहाँ पर दंगे धीरे धीरे भड़कने लगते हैं। और जो दंगे धीरे धीरे भड़कने लगते हैं तो पूरा का पूरा manipur, पूरा का पूरा क्षेत्र वो क्या होने लगता है, जलने लगता है। अब यहाँ पर देख सकते हो ये जो आंदोलन था ये इसी बात को लेकर नहीं था, ये आंदोलन बहुत पहले भी था, मतलब ये जो हिंसा हो रही थी manipur में बहुत पहले भी हो रही थी, क्योंकि manipur का जो कन्फ्लिक्ट है देख सकते हो उन्नीस सौ सत्तर का ये news है, इसमें क्या बोला गया है, ये बोलते हैं कि न्यू दिल्ली से manipur पहले से ही अलग रहा है और manipur की उपेक्षा की गई है काफ़ी ज़्यादा। इस आधार पर भी वे लोग भारत के कानून को नहीं मानते। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि उन्नीस सौ सत्तर में भी वहाँ पर इस बात को लेकर हिंसा हुई थी। और ऐसा नहीं है कि वहाँ पर ये जो हिंसा हो रही है कि एससी कैटेगरी में डाल दिया मेतई को, इस बात को लेकर नहीं है।
कि इस बात को लेकर तो है ही, साथ के साथ क्या है वहाँ पर बताया जाता है वहाँ पर जो खेती की जाती है वहाँ पर अफीम की खेती, ड्रग्स की खेती की जाती है। अब इस खेती पर क्या होगी, आँच आने लगेगी, क्योंकि जिस एरिया में आप देख सकते हो जो कैटेगरी में डाला गया है मैतेई को, अब ये बोला जा रहा है अब मैतेई लोग पहाड़ी क्षेत्रों में जाके क्या करेंगे, ज़मीन खरीदेंगे। अब वो ज़मीन खरीदेंगे, क्या होगा, उनका क्षेत्र, उनका कारोबार इससे प्रभावित होगा। अब वो प्रभावित होगा क्योंकि इसी के आधार पर वो पैसा कमाते हैं, वो हथियार खरीदते हैं। अब वो ये काम नहीं कर पाएंगे। अब इस आधार पर भी वहाँ पर हिंसा धीरे धीरे तेज़ी से भड़क रही है। अब इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या हस्तक्षेप होगा अभी कह नहीं सकते। अभी क्या हो गया, manipur के जो सीएम है दिल्ली आए हैं, अब वहाँ पर जो डिसीजन होगा आप लोगों को बताया जाएगा। फिलहाल हमारी update यहीं तक थी। आप लोग कैसे लगी जरूर बताना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.